अवैद कबज़े वारे की बात आ रही थी, तो कुछ ताच में ऐसा कुछ पूछा गया आप से? ने आप भी लोग पूछ रहे हैं उसके बारे में और अंदर तो उसके बारे में पूछा नहीं गया और बार-बार ये अवैद कबज़ा वाला मामला क्यूं आ रहा है मुझे समझ में नहीं आ दीगे, हमें यहीं पता है कि जो अख़़ारों की मादेम से आप लोगों की मादेम से जो पता चला है कि जो केसे इसको अधार बना के यह सारा चीज किया गए है जब से हम विधायक बने तब से मेरे ओपड केस वेस सारा हो रहा है अब ऐडी भी हो रहा है अभी तक कोई पूछ ताष नहीं हो रहा है बस investigation वो लो कर रहा है अपने आइशन के वारे में कोई कोई नहीं नहीं पूछ नहीं बॉलका का उफिधायक अंबर परसाद तीन बजे आज एडी दफ़तर पहुंची उनकी मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है बतादे कि जिस तरीके से जमीन से जुड़े मामले में मनी लॉंडरिंग के तहत एडी के अधिकारी उनसे पूस्ताच कर रहे हैं चार अप्रील को एडी ने उनको समन करके बुलाया था लेकिन स्वास्त का हवाला दे करके वो नहीं पहुच पाये थी उनके लगबग तीन बज़े अभी जो वक्त हो चला है वो तीन बज़ रहा है और तीन बज़े अमब परसाद जो है आज दूसरे दिन E.D. दफ्तर पहुंची है और उनसे फिलहाल E.D. दफ्तर में पूस्ता चल रही है आपको पता देगी जिस तरीके से अमब परसाद का 12 मर्च को अमब परसाद के 20 ठीकानों पर छापे मारी की गई थी इस दौरान E.D. के अधिकारियों को कई संदिक्द दस्तावेज हांत लगे थे उन्हीं दस्तावेजों के हवाले से आप देखेगा कि जिस तरीके से लगतार अमब परसाद हो चाहे उनके पिता हो या फिर भाई हो या फिर उनके जो भी करीबी हो उनसे एरी समन करके बार बार पूस्ताच के लिए दफसर बुला रही है दूसरे दिन भी अमब परसाद पहुंच चुकी है अब देखना ये है कि किस तरीके से जो है ये पूस्ताच किस तरीके से जो है पूस्ताच निकल कर सामने आ just90 किया जिस गाने वनुने खुद गाया और उसमें उन्होंने एक्ट भी किया अमबाज पूछा गया कि इस वक्त Come is एक अधिया वह लाउज कि गाया धिषयरा कि वह सफितियम है और उस्ससान कम करने के एक तरह से कहा है, उन्होंने इस गाने को गाया है, लांच किया है, उसके बाद गाने के लांचिंग के बाद अम्मपरसाद सिधे एडी दफ्तर पहुंचती है और उनसे करीब 8-9 घंटा पूस्ताच की जाती है, अभी भी अम्मपरसाद आई, उनसे भी कई सवाल पूचा गय समझ में नहीं आ रहा है, वह समझने की कोशिश करे रहे है, अलाकि इतना तो साफ है कि जिस मामले में अम्मपरसाद से एडी पूस्ताच कर रहे हैं, वह जमीन से जुड़ा मामला है, अव्याद गबजिवारी का मामला है, और लेवी वसील्यू हो, चाहे है, रंगडारी हो इस तरह के मामलों में एडी के अधिकारी जो है मनी लॉंडरिंग के तहट अमब परसाद के पूरे परिवार से पूस्ताच कर रही है और उसी के तहट जो है जाच भी कर रही है फिलहाल अब देखना ये है कि पूस्ताच के बाद जो है अमब परसाद को रहत मिलती है या फिर अंबापरसाद की मुश्किले बढ़ती है यह पुस्ताज के बाद ही पता चलेगा बुलाएं गया है तो फिर आए है और जब बुलाएं जाएगा तब आएंगे थोड़ा चेतर में कारिक्रम कुछ है टेंड कर पाएं इसलिए चेतर चले गया थे इस वज़ा से थोड़ा वे कुछ खास वजह से पता है यह पता है कि जो अख़ारों की माधिम से पता चले है कि जो केसे उसको अधहर बनागे इन सारव चीज किया गया है तो अभी तक तो उसके आगे कुछ पता नहीं प्ता है अब तक तो नहीं की गई है अभी तक नहीं की गई है अब यह तक नहीं की गई है अब भी लोगो पूछ रहे हैं और अंदर तो उसके बार में पूछा नहीं गया और बार बार यह अवैद कब्जा वाला मामला क्यों आ रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है जब कि आप लोगों को बार बार हमने बोला है कि किसी का अगर पैर्वी किया अगर जमीन से जो अधिकारी है वो ऑथेंटिक होते हैं जाच करने के लिए हम लोग अपना हमारा कोई इंट्रेस्ट कभी भी किसी जमीन पर नहीं रहा हम बले किसी व्यक्ति कोई आते हैं कि हमारा जमीन विवाद है और जीम लांड का या फिर मुझे लगता है कि जमीन विवाद का बा अधिकारी का काम है इस सब करना है इसमें जमीन विवाद में हम लोग कहां से हैं यह तो बहुत ही साफ सूत्रा बात है इसमें आप लोग कि पुस्टैनी जमीन है उसके बारे में पुस्ताच हो रही है कि अंधर समीन से रिलेटर पोई भी सवाल नहीं कुछ रहे हैं और अभी तक तो इस तरह का कोई सवाल नहीं है क्योंकि पुराने केसस में बहुत पुराने नहीं है जब से हम विधायक बने तब से ही मेरे ओपर केस वेस सारा हो रहा है अब एडी भी हो रहा है अब अब यह जो मोबाइल या लैक्तॉप यह सारी चीजे हैं इसमें कई कुछ लगाएं इदर देखें आप से पुष्टाश नहीं हुआ अभी तक कोई पूछ नहीं हो रहा है बस इंवस्तिगेशन वह लोगाएं अपने सब्सक्राइब आपको अभी तक समझ माया है क्लिव बूला रहा है घरी समझने का कोशिश कर रहे हैं इतर लिए पारी क्या उससे जो भी चीज पूछ रहे हैं अभी तक तो नहीं पता चाहेंगे उनसे क्या कहना चाहेंगे आज नवरात्रा शुरू हुआ है और छेत्र से ही बहुत सारा कलश यात्रा अर्टेंड करके आए हैं और दो बजे का समय मिला था लेट भी हो गए तो छेत्र की जनता का बहुत प्य सेवा भाव से एक एक व्यक्ति का काम किया है बहुत प्रेम से बहुत से लोगों का बात सुना है और वाकी सबसे सुप्रीम पावर तो उपर वाले भगवान है उनसे सुप्रीम कोई नहीं होते और उन पे मेरा पुरा आस्था है दूसरी दिन बुलाना क्या आपको लगता है कि संतुष नहीं हो पाई ED की अधिकारी आपके सब जबाबों से देके वो तो आप उनसे पूछे कि क्या संतुष नहीं हो पाएं क्या हैं बायोम, medical preparation का एक मात्र संस्थान जहां है जारकंड के इतिहास में पहली बार नीट यूजी में 700 माक्स पार 10th पास स्टूदेंस के लिए foundation कोर्स और 11th पास स्टूदेंस के लिए pressure कोर्स 12th पास स्टूदेंस के लिए target कोर्स 18 अपरेल से शुरू हो रहे हैं कॉंटाक बायोम कॉंटाक बायोम कॉंटा कॉंटा गॉबडात का